हे फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको कार चलाने के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन दूंगा। It's like car चलाने से पहले आपको किन किन चीज़ों को जानना ज़रूरी है, इसके बारे में आज की इस video में मैं आपसे बात करूंगा। तो अगर आप कार चलाने के बारे में सोच रहे हैं तो फिर आज की ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि कुछ कई सारी चीज़ें होती हैं जो आपको कार चलाने से पहले जानना ज़रूरी है, वरना इसके बगैर आप कार चलाना तो लगभग आपका मुमकिन नहीं होता है। तो फिर मैं ऐसे इस वीडियो को मतलब एक ड्राइविंग सिखाने के पर्सपेक्टिव से ही मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा कोई वैसा पर्टिकुलर ड्राइविंग सिखाने का कोई मोटिव नहीं है। तमाम सारी वीडियोस भरी पड़ी हैं यूट्यूब पे, आप किसी को भी देख सकते हैं। ना ही मैं इतना बड़ा एक्सपर्ट हूँ, हालांकि मुझे तीन साल हो चुके हैं, पर बेसिक बेसिक चीज़ें चलाना, ऑपरेट करना गाड़ी में काफ़ी मतलब नहीं पता होता है। सो, चलिए आज की वीडियो को बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले स्टेप से, जो कि होता है कार में एंटर करना। ओके, सो नॉर्मली कार्स में आपको ऐसे रिमोट की मिल जाएगी। अब बेसिकली इसका फंक्शन क्या होता है कि जो नॉर्मल कार होती है जिनमें कीलेस एंट्री नहीं होती है, तो उनमें आपको नॉर्मल की मिलेगी, उसके साथ लॉक एंड अनलॉक का फीचर आपको मिल जाएगा। पर जिनमें कीलेस एंट्री होती है, जिनमें बटन स्टार्ट होता है, जिसमें बटन से गाड़ी स्टार्ट होती है, उनमें आपको ऐसी की मिलती है। हालांकि की इसमें भी होती है, पर उसमें अभी ज़्यादा नहीं जाते हैं। इसकी अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिए, मैं उस पर वीडियो बिल्कुल बना दूंगा। तो अभी पहले बात करते हैं इस की के बारे में। तो बेसिकली ये आपका लॉक एंड अनलॉक बेसिक होता ही है, इससे ये तो सभी को पता है। पर आपके पास अगर ये की है तो फिर आप इससे आपके लगभग एक मीटर के डायरेक्ट मतलब डायरेक्शन में ये आपके पास की होनी चाहिए, तो फिर आप इसको कार को एक्सेस कर सकते हैं इन बटन्स के थ्रू। ये बटन आपका वहाँ भी होता है और वहाँ पर पैसेंजर साइड भी होता है, को पैसेंजर साइड, और पीछे आपका बूट में भी ये बटन आपको मिल जाता है। तो फिर आप बिना की को ऑपरेट किए आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस बटन को दबाएंगे तो आपकी कार अनलॉक हो जाएगी और लॉक भी आपकी कार इसी से हो जाएगी। तो let's unlock it. तो सबसे पहले आपको अपनी सीट का एडजस्टमेंट करना पड़ता है। इसमें तीन तरह की सीट एडजस्टमेंट आते हैं आपका। एक तो हो गया हाइट का, ये आपकी ये बैक रेस्ट का, जैसे पीछे हो गई ये पूरी सीट, और यहाँ से आप अपनी सीट की हाइट के अकॉर्डिंग अपना आगे पीछे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ड्राइविंग पोजीशन का आपको मेनली ध्यान रखना है कि आप गाड़ी कैसे बैठ के चलाएंगे, अपने जिसमें आपको सहूलियत हो आपको वैसे ही चलानी है, अपने अपने हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। सो अब बात करते हैं स्टीयरिंग के बारे में। This is the handle of every vehicle. ये आपको सभी गाड़ियों में सेम मिलेगा, इसमें आपको कोई अलग से तब्दीली आपको किसी गाड़ी में नहीं मिलेगी, क्योंकि इसका फंक्शन सभी का सेम होता है। So this is the handle. Okay, इसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं अपनी अकॉर्डिंग। ये ऊपर का सभी गाड़ियों में नहीं होता है, कुछ ही गाड़ियों में आपको अपर वेरिएंट्स में आपको ये मिलता है। इस लीवर के थ्रू यहाँ पे ये जो लीवर लगा है इसके आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब आप पांच तरीके से अपनी ड्राइविंग की स्टाइल को एडजस्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं कार के अंदर इसकी बेसिक सारी आपको चीज़ें दिखाता हूँ कि बेसिक चीज़ें कौन कौन सी होती हैं, अपन को किन चीज़ों को कैसे यूज़ करना पड़ता है। तो सबसे पहले ड्राइवर डोर पे जो आपको यहाँ पर कंट्रोल्स मिलते हैं, ये कंट्रोल्स होते हैं बेसिकली, ये चार कंट्रोल्स होते हैं आपकी पावर विंडो को कंट्रोल्स करने के लिए। ये जो विंडोज़ होती हैं, you can see this window, ये जो विंडो ग्लास होता है इनको ऊपर नीचे करने के लिए ये चार विंडोज़ होती हैं, ठीक है। यहाँ पर ये इस तरफ की जो विंडोज़ होगी, ये दोनों ये लेफ़्ट साइड की विंडोज़ के लिए है, और ये दो बटन है ये राइट साइड की दोनों गेट की विंडोज़ के लिए ये दो बटन यूज़ किए जाते हैं। ये वाला बटन दिख रहा है, ये वाले बटन से आप चारों गाड़ी के डोर्स को लॉक एंड अनलॉक कर सकते हैं। इस वाले बटन से आप लॉक कर सकते हैं, इस वाले से आप अनलॉक कर सकते हैं। और ये वाला बटन जो आपको दिखता है, ये सारा ये बटन होता है कि आप विंडोज़ को लॉक कर सकते हैं। ये विंडो लॉक टाइप का होता है कि कोई विंडो को ऑपरेट नहीं कर पाएगा आफ्टर यूजिंग this button. अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो फिर आप कोई विंडो कोई आपकी विंडो ऑपरेट नहीं कर पाएगा, इवन आप भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। आप केवल ये ड्राइवर विंडो जो है आप इसी को ऑपरेट कर पाएंगे इसके बटन के थ्रू। और ये ऑटो मीन्स लिखा है कि ये window one touch down and one touch up के साथ आती है। कई कई गाड़ियों में सारी सारी Windows he one touch up and down के साथ आती हैं, पर इसमें एक बार आप अगर नीचे को दबाएंगे, इसमें दो लेवल्स होती हैं। एक लेवल पे आप नॉर्मली तीनों विंडोज़ की तरह अपनी विंडो को ऑपरेट कर पाएंगे, और एक लेवल होता है जो नीचे लेवल होता है वो आप डायरेक्टली आप नीचे करेंगे सेकेंड लेवल पे, तो आप डायरेक्टली सिंगल टाइम में आप इसको ऊपर या नीचे पूरी तरीके से कर पाएंगे। ये वाला बटन होता है आपके outside O R V Ms के लिए, जैसे कि मैं इसको अगर दबाऊंगा तो ये ओ आर वी एम्स बंद हो जाएंगे, और मैं इसको अगर दोबारा दबाऊंगा तो ये ओ आर वी एम वापस से ऑन हो जाएगा। ये वाला बटन जो एल और आर दिख रहा है, ये वाला बटन बेसिकली इसको यूज़ किया जाता है आपके बटन्स के अंदर ओ आर वी एम के सेटिंग के लिए। एज you can see, जैसे कि मैं अगर इस वाले बटन को इस वाले बटन को अगर लेफ्ट करके ये वाला लीवर को अगर ऊपर नीचे किसी भी डायरेक्शन में थ्री सिक्सटी डायरेक्शन में अगर घुमाता हूँ तो ये बटन ऊपर नीचे ऑपरेट होगा। You can see in the video. And अगर आप इसको सेंटर में कर देंगे तो ये न्यूट्रल लगेगा, और अगर आप इसको राइट में कर देंगे, राइट वाले की तरफ, तो फिर आप अपना राइट वाला ओ आर वी एम इसमें ऑपरेट कर पाएंगे अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, जैसा आप इसको सेट करना चाहते हैं। इसे आप लॉक करेंगे तो लॉक एंड अनलॉक हो जाएगी सारी गाड़ी आपकी। As you can see this is going lock and unlock. और फिर इसके बाद आते हैं इस हैंडल के कंट्रोल पे। ये this is the handle, ये आपका हैंडल है। और यहाँ पर जो आप कंट्रोल्स देख रहे हैं ये सारी आपकी कार्स की हेडलाइट वगैरह के ये सारे कंट्रोल्स हैं। आप अगर इसको फुल हाई पे कर देंगे ये वाला बटन तो आपकी हाई मतलब लो बीम ऑन हो जाएगी, मेन लाइट हेडलाइट। आप जैसे इसे नीचे कर देंगे तो आपकी हाई बीम ऑन हो जाएगी। और ये आपका फॉग लाइट के लिए है। और आप अगर इसको ऊपर प्रेस करते हैं तो आपका लेफ्ट इंडिकेटर ऑन हो जाता है, नीचे करते हैं तो आपका राइट इंडिकेटर ऑन हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये ये यहाँ पे लेफ़्ट साइड में जो कंट्रोल्स हैं ये आपको वाइपर के कंट्रोल्स मिलते हैं। ये आपके रियर वाइपर का है, इसको आप ऑन एंड ऑफ करेंगे तो वो रियर का वाइपर ऑन हो जाए हो गया है। और बाकी ये आपके फ्रंट वाइपर के कंट्रोल्स हैं, इसे आप हल्का सा डाउन करते हैं तो आपका वाइपर हो जाएगा। और इसको आप अपनी तरफ पुल करके प्रेस करते हैं तो आपके वाइपर का वाटर सिस्टम ऑन हो जाएगा, तो इससे आप अपना विंडशील्ड क्लीन कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पे आपको ए सी का सिस्टम मिलता है, जो कि आप ए सी ऑपरेट कर सकते हैं। काफ़ी गाड़ियों में अलग होता है, खासकर बलेनो में कुछ ज़्यादा ही अलग है, तो आप इसके बारे में आपको जानना कुछ ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। सामने आपको मिलता है स्पीडोमीटर। ये बेसिक सी इनकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। यहाँ पर ये वाला मीटर, ये साइड का जो आपका दिख रहा है, ये आपका कहलाता है आर पी एम मीटर। कोई कोई गाड़ियों में ये इस तरफ भी होता है, पर मेजरली आपको मोस्ट प्रोबेबली गाड़ियों में आपको इसी तरफ ऐसी मीटर मिलेगा। ये वाला मीटर आपका कहलाता है स्पीडोमीटर, और बीच में आपकी एम I D कहलाती है, मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले। इसको आप इस बटन के थ्रू, इस बटन क्या इस वाले बटन के थ्रू आप ऑपरेट कर पाएंगे। कई गाड़ियों में आपको स्टीयरिंग पर भी इसका कंट्रोल मिल जाता है। यहाँ पर आपकी मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले में आपको कई सारी चीज़ें दिखती हैं। कार्स कार्स पर डिपेंड करता है कौन कौन सी कार में कौन कौन सी चीज़ें दिखती हैं। यहाँ पर आप इस बटन को दबाएंगे तो आप अपनी टाइम देख पाएंगे। यहाँ पर आप पावर एंड टॉर्क कितना कंज्यूम कर रही है कार, ये आपका माइलेज वगैरह ओवरऑल, और ये आपका ड्राइविंग टाइम, डिस्टेंस वगैरह, ये आपको सारा कुछ दिखा रही है। ये वाला मीटर आपका मेनली होता है आर पी एम मीटर। यहाँ पर आपका आर पी एम कितने गेट्स पे कौन से आर पी एम पे चल रहा है। और ये वाला आपका मेनली स्पीड मीटर होता है, जो आपकी स्पीड डिटेक्ट करके आपको स्पीड दिखाता है। ये वाला मीटर। ये आपको यहाँ पर कई सारे साइंस भी मिलते हैं। ये जैसे पावर ब्रेक का साइन आ रहा है, it means अभी गाड़ी का parking ब्रेक, हैंड ब्रेक लगा हुआ है, तो इस वजह से वजह से ये वाला साइन दिख रहा है उसमें। ये आपका सीट बेल्ट का साइन होता है, और भी काफ़ी सारे साइन आते हैं जब आप गाड़ी को स्टार्ट एंड स्टॉप करते हैं, तो उस वो अगर मैं कवर करूँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसके बाद आते हैं यहाँ पर, तो ये आपका सीट बेल्ट होता है। This is your seat belt. इसे आप हाइट इसकी इंक्रीज़ कर सकते हैं, डिक्रीज़ कर सकते हैं। और इसे आप जब भी कार चलाएं, कार में अगर आप सफ़र करते हैं कहीं पर भी आप, तो इसको ज़रूर लगाएं। इसको आप ऐसे लगा सकते हैं, इसको बेल्ट को ऐसे खींच कर एक हाथ से, इसको आप इस वाले यहाँ पर आप इंसर्ट कर सकते हैं, you can see. और जिसको आप अगर आपको डिसएंगेज करना हो तो आप इसको प्रेस करके आप हटा देंगे तो ऑटोमेटिकली वो आपकी अपनी जगह पर पहुंच जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको ये I R B M मिलता है, this is, तो ये ये काम करता है। ये आपका वैनिटी मिरर कहलाता है। यहाँ पर आपकी लाइट्स होती हैं, इसमें प्रेस करके आप अपनी लाइट्स को ऑपरेट कर पाएंगे। और ये आपका push button start and stop का बटन होता है जो आपकी कीलेस एंट्री वाली कार्स में आता है। और ये वाला बटन आप देख रहे हैं, इससे आप अपनी हेडलाइट वगैरह को, हेडलाइट की हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अगर ज़ीरो पे करेंगे तो हाइट ऊपर नीचे आप अपनी सहूलियत के हिसाब से इसको भी एडजस्ट कर पाएंगे। नीचे आपको थोड़ी सी जगह मिलती है। यहाँ पर इस वाले बटन से आप अपना बोनट जो है उसको खोल पाएंगे। अगर आप इसको ऐसे अपनी तरफ पुल करेंगे तो आप अपना बोनट, इसको बोनट ओपन कर पाएंगे। फिर आप वहाँ पर बोनट ओपन कर सकते हैं। नीचे आपको फ्यूल लिड खोलने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर यहाँ पर आपको वाटर होल्डर वगैरह बेसिक्स मिल जाता है। स्टीयरिंग की कंट्रोल्स की बात करें तो आपको स्टीयरिंग पर कंट्रोल्स यहाँ पर मिलते हैं। जैसे आप म्यूट वगैरह, अगर आपका मोबाइल कनेक्ट है एप्पल कारप्ले के थ्रू या ब्लूटूथ के थ्रू, तो आप इसको, या एंड्रॉयड ऑटो भी आता है तो आप इन चीज़ों को ऑपरेट कर पाएंगे, वरना आप इनबिल्ट जो एफ एम वगैरह आता है तो उससे भी आप अपनी यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर अगर आपको मैंने बताया कि कारप्ले वगैरह कनेक्ट है या ब्लूटूथ वगैरह, तो आप इससे कॉल डिस्कनेक्ट या वॉइस कमांड भी दे सकते हैं अपने हिसाब से। ये वाला बटन सब में होता है, ये हैजा लाइट्स का बटन होता है। You can see आपके चारों इंडिकेटर्स के आगे पीछे साइड में जहाँ पर भी इंडिकेटर आपके प्लेस्ड हैं वहाँ सारे इंडिकेटर्स में जल जाता है। ये आप तभी यूज़ करें तब आप जब आप इमरजेंसी में कहीं बीच रोड पर खड़े हों या आप कुछ टायर्स वगैरह आपकी गाड़ी ख़राब हो गई हो। बारिश में इसका यूज़ ना करें। मैंने देखा है कई लोग इसका बारिश में अननेसेसरी यूज़ करते हैं, जिनको पता नहीं होता है, दूसरों की गाड़ियों को देखकर अपना ये वाला बटन दबा देते हैं, फिर बस उनकी गाड़ी की लाइट जलती है। अगर विजिबिलिटी के लिए करते हैं तो आप अपनी कार की लो बीम या फिर parking लाइट्स आप ऑन कर सकते हैं। इसका बटन दबाने का कोई यूज़ नहीं बनता है इससे, बल्कि आदमी जो पीछे वाला होगा, कोई आ रहा होगा तो फिर वो कंफ्यूज भी हो सकता है कि वो सोचेगा कि आपकी कार की डिस्ट्रैक्ट करता है। तो please don't use this while you driving a car in rainy season. And यहाँ पर आपका ग्लव बॉक्स होता है, you can see this glove box. बाकी हेड रेस्ट मतलब आर्म रेस्ट होता है। बाकी यस बेसिक बेसिक सी सारी होती है। एसी के वेंट्स वगैरह आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर ही सकते हो, तो सभी कर लेते हैं, उसमें कुछ बताने वाली बात नहीं है। यहाँ पर अगर आते हैं तो ये आपके पैडल्स होते हैं, यहाँ पर आपको पैडल्स मिलते हैं। This is accelerator, this is brake and this is clutch. Clutch आपको तीन manual कार में आपको तीन पैडल्स मिलते हैं और automatic car में आपको केवल these two pedals आपको जो है वो automatic car में आपको मिलते हैं। क्लच आपको automatic car में नहीं मिलता है, but we are learning how to drive a manual, so मैं आपको manual car का बताऊंगा, मेरे पास manual car ही है। सो, इसमें आपको manual car चलाने के लिए आपको क्लच का यूज़ करने के लिए आपको केवल अपना लेफ्ट फुट है वो यूज़ करना पड़ता है और आपको पैडल्स जो हैं एक्सेलरेटर और ब्रेक वाला पैडल जो है आपको अपना इस वाले राइट पैर से, आपको राइट वाले फुट से आपको यूज़ करना पड़ता है।
सो, इस वाले पैर को जब आपको एक्सेलरेट करना हो, जब आपको गाड़ी को मूव करना हो आगे या पीछे कभी भी, तो आपको एक्सेलरेटर दबाना पड़ता है, और ब्रेक जब आपको कार रोकना हो, क्लच आपको जब आपको गियर डालना हो, गियर चेंज करना हो या गियर के साथ कोई भी ऑपरेशन करना हो। बाकी आपको मैंने बता ही दिया है, इसका पैर इसका इस पैर का यूज़ केवल क्लच के लिए होगा। इन दोनों का इन दोनों पेडल्स का यूज़ आप इस वाले पैर से करेंगे। ये आपको जानना ज़रूरी है क्योंकि अगर आप क्लच का यूज़ इससे करेंगे तो आपको काफ़ी दिक्कत होगी। तो don't try this. मैंने जैसे आपको तरीका बताया वो मेनली यही तरीका होता है इसको यूज़ करने का। तो फर्स्ट गियर में आप यहाँ पर आके let's demonstrate it. तो आप नीचे जो है क्लच दबा के ब्रेक के पैर रख के आप फर्स्टली कार स्टार्ट करेंगे, और यहाँ पे नीचे आप प्लस क्लच दबा के ब्रेक को भी प्रेस करेंगे, फर्स्ट गियर अपना डालेंगे, ब्रेक से पैर हटाएंगे और बस अपना कार को आगे मूव कर सकेंगे। ओके, पहला गियर ऐसे, फर्स्ट this, second ऐसे, थर्ड ऐसे दिया, और फोर्थ गियर आप ऐसे डालेंगे, फिफ्थ गियर आप इसको ऐसे डालेंगे मोशन में जब कार होगी। और रिवर्स आपको डालना होगा। रिवर्स कार रिवर्स गियर को कार में तभी डालें जब आप एकदम ही से रुके हों। चलती गाड़ी में रिवर्स गियर का यूज़ ना करें, ना ही वो लगेगा, बल्कि आपके गियर में भी अच्छा खासा आपको खर्चा दे सकता है। So don't try this while driving a car in the forward, don't switch in the don't try to switch in the reverse gear. Okay, तो अब बात करते हैं इस गियर सिस्टम की। मैंने आपको बेसिक बेसिक इसका बता ही दिया था। तो अब बात करते हैं इसको कैसे गियर को सिलेक्ट करते हैं, कैसे इसको ऑपरेट करते हैं। तो पहले आपका जब भी आप कार स्टार्ट करें तो आपका पहला ब्रेक आपका ब्रेक पे और दूसरा पैर आपका क्लच पे होना चाहिए, which is very important. तो आप क्लच को दबाकर ब्रेक को प्रेस करके आप कार को इस बटन के थ्रू स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा कि कार स्टार्ट हो गई है। जब आपका ये आर पी एम मीटर zero से ऊपर आ जाए तो it means आपकी कार अब स्टार्ट है। और ये आपका गियर सिस्टम जो न्यूट्रल में है। सो आपको अब जैसे आपको फर्स्ट गियर आपका डालना है तो आपको क्लच दबा के आप फर्स्ट गियर जैसे ही डालेंगे तो आप अपना कार को आगे मूव कर पाएंगे। और जैसे ही आप अगर आप रिवर्स करना चाहते हैं तो आपको इस तरफ करके ऐसे डालना पड़ती है तो आप रिवर्स कर पाएंगे, आपको कैमरा दिख रहा होगा। और अगर अगर आप फॉरवर्ड में अपनी गाड़ी को आगे की तरफ ले जाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे चला पाएंगे। तो पहले देख लेते हैं कौन सा गियर कैसे डलता है। ये काफ़ी इजी है, ये कोई हेक्टिक नहीं है, काफ़ी मतलब डिफिकल्ट लगता है but it is very easy. तो जब भी आप गियर चेंज करें तो मस्ट एक बात याद रखें, क्लच ज़रूर ज़रूर दबाएं और ब्रेक को भी प्रेस कर रखें। तो आप जैसे ही लेफ्ट में लेके इसको आगे की तरफ अपवर्ड आप इसको पुश करेंगे तो आपका पहला गियर जो है वो आपका डल जाएगा। और जैसे ही आप इसको पीछे की तरफ, जब भी आप गियर चेंज करेंगे four to five, five to three, तो आप न्यूट्रल में ज़रूर आएंगे। तो आप जैसे ही सेकंड गियर में जाना चाहें तो आप फर्स्ट की जस्ट ही नीचे आपका सेकंड लगता है, ऐसे लेके आप इसको सेकंड गियर आप आराम से लगा सकते हैं। और थर्ड गियर में आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, ये नॉर्मली आपकी थर्ड गियर की बिल्कुल सीट की पोजीशन में होता है। तो आप इसको डायरेक्टली जैसे ही आप इसको सेकंड से थर्ड की तरफ लाएंगे तो ये गियर आपका ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा।
थ्री गियर के तीसरे गियर के सीध में, तो आप इसको सीधा डाल सकते हैं। और चौथा डायरेक्टली उसके नीचे ही है। और फिफ्थ में आपको हल्का सा लेफ्ट लेके, सॉरी हल्का सा राइट लेके आप इसको फिफ्थ की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। चलिए ये हो गई बेसिक बात। ओके, सो अब बात करते हैं कार को चलाएंगे तो कार कितने जगह में चल रही है, इसका नए नए में आपको कोई अंदाज़ा नहीं होता है, वही अंदाज़ा लगाना काफ़ी मतलब डिफ़िकल्ट सा लगता है, पर it's very easy. थोड़ा बहुत आपको प्रैक्टिकली इसको करना पड़ेगा, तब आप थोड़ी बहुत अपनी जजमेंट के हिसाब से कार का जजमेंट कर पाएंगे। और अगर आप ऐसे तो आप इसको नहीं सीख सकते, आपको प्रैक्टिकली इसमें देखना पड़ेगा, क्योंकि कार चलाने के लिए आपको ज़्यादा जजमेंट की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आप देख सकते हैं आपको अपने इस सीट से आपको इस साइड का तो इजीली बहुत दिखता है, अपनी लेफ़्ट साइड राइट साइड का, ठीक है, पर आपको लेफ़्ट साइड की जजमेंट करनी पड़ती है अपने हिसाब से। तो वो राइट साइड की जजमेंट की एक छोटी सी ट्रिक है जो कि आप अपने इस हिसाब से देख सकते हैं कि जो वाइपर का ये ब्लेड है ये वाला, या इसकी सीधी, क्योंकि ये मेनली ये सेंटर में ही होता है और सभी गाड़ियों में लोग बाग लगवाते हैं अपने अपने धर्म के हिसाब से, तो आप कुछ भी आपके बीच में अगर रखा है यहाँ पे तो आप उसकी जजमेंट ले सकते हैं, क्योंकि वो सेंटर में ही रखा जाता है, तो उसकी आप जजमेंट लेंगे तो वो सेंटर में होता है, तो आप ऐसा उस पर अपना अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये आपको इतना एरिया कवर करना है, आपको यहाँ से जैसे दिख रहा है तो आपको इतना एरिया, इतने में अगर आपको इतनी जगह दिख रही है यहाँ से, तो इतने इस इसकी सीध में आपको, इस वाली की सीध में आपको दिख रही है, तो आपकी गाड़ी सेफ़ है, ठीक है, आपकी गाड़ी सेफ़ है, आराम से आप गाड़ी अपनी वहाँ से निकाल सकते हैं। और अगर एकदम क्लोज़ की बात करें तो आप अपनी स्टीयरिंग का भी अंदाज़ा ले सकते हैं, क्योंकि ये स्टीयरिंग और ये स्टीयरिंग का जो सीध होता है, इसकी सीध में जो जगह बनती है दूर से, तो आप इसका भी अंदाज़ा ले सकते हैं कि इसकी सीध जितनी होगी, इसकी सीध में अगर आपको जितनी जगह दिख रही होगी, आप वहाँ से अपनी कार को आराम से गुजार सकते हैं और निकाल सकते हैं। पर ये वाला ज़्यादा सेफ रहता है। आप अपनी वाइपर की ब्लेड का, अगर आपके इसमें ये नहीं है तो आप अपनी वाइपर की ब्लेड का वन साइड वाइपर की ब्लेड का आप अपना अंदाज़ा आराम से ले सकते हैं, ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो आप अपना आधा एरिया, अपना इतना एरिया कवर करते इतना ही सेंटर कंसोल जो होता है ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये तो और ही ईजी होता है। सेंटर कंसोल जितना होगा, गियर वगैरह की प्लेसिंग ये सेंटर होता है, तो इसका अंदाज़ा आप ले सकते हैं, उसी के हिसाब से आप अपनी जजमेंट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ईजी होता है। प्रैक्टिकली आपको करना पड़ेगा, ऐसी वीडियो देख के आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते, आपको प्रैक्टिकली कई बार ऐसे अपनी इस सीट के हिसाब से आपको अपनी कार गुजारनी पड़ेगी। और आप अगर अलग अलग गाड़ियों पे स्विच होते हैं तो फिर आपको उस हिसाब से करना पड़ेगा, क्योंकि कई गाड़ियों की विड्थ, चौड़ाई, लंबाई वगैरह होती है कम और ज़्यादा। ओके, तो आपको इस बात का मैंने आपको जजमेंट का मैंने आपको बता ही दिया है। लास्ट जजमेंट ही बचता है, और आप जजमेंट को आप ऐसे नहीं देख सकते वीडियो में, ऐसे आप नहीं सीख सकते, आप कितनी ही वीडियो देख लें, पर जब आप प्रैक्टिकली करेंगे तो आपको काफ़ी नया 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 एक्सपीरियंस लगेगा, वो कि काफ़ी जो बहुत ज़्यादा अमेजिंग होता है। और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना चाहिए अपने साथ साथ दूसरों का भी, क्योंकि आपको कार चलाते समय दूसरों का भी ध्यान रखना पड़ता है अपने आसपास। और हमेशा कार जब भी चलाएं आप तो अपने जब भी कार चलाना सीखें तो आप हमेशा अपने साथ एक लाइसेंस जिसके पास हो उस पर्सन से आप सीखें, और जो कार चलाना जानता हो काफ़ी समय से उसके साथ आप ज़रूर बैठ के सीखें। अकेले कार कभी ना चलाएं, क्योंकि इसमें आप पैनिक कर सकते हैं, आप घबरा सकते हैं, क्योंकि अगर नए नए में अपना ध्यान नहीं रखता है, ब्रेक की जगह एक्सीलेटर दब जाता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम आपको हो सकती है, किसी और को भी हो सकती है। तो हमेशा कार चलाएं, तब जब भी कार चलाना सीखें तो अपने साथ हमेशा एक ऐसा बंदा ज़रूर रखें जो कि कार चलाना बखूबी जानता हो। इसके बाद हमेशा कार खुले मैदान में चलाएं, बीच रोड पर कभी कार ना चलाएं, क्योंकि वहाँ पर कई लोग आते जाते रहते हैं, कई लोग गुजर सकते हैं, वो पब्लिक रोड होती है, उसमें अगर आप कार चलाते हैं कुछ नुकसान होता है तो फिर आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। सो प्लीज़ हमेशा अपने आसपास कई जगहों पर, लगभग सभी जगहों पर इतना कोई मैदान एरिया होता ही है जहाँ पर कोई आता जाता नहीं है, या फिर कोई खाली रोड पर आप अपनी कार को चलाना सीख सकते हैं। But please don't try at public roads. Highway पर कभी कार ना चलाएं। लोग बाग कई होते हैं जो अपने मेनली हाईवे से शुरुआत करती हैं, क्योंकि रोड का मतलब रोड होती है, सोचते हैं खाली होती है, पर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि काफ़ी गाड़ियाँ हाईवे पे काफ़ी रफ्तार से चलती हैं, तो उनको नहीं पता होता ना हाईवे जगह होती है कार सीखने के लिए। ओके, ग्राउंड में आप कार चलाना सीखें। अगर आपसे गलती से कुछ एक्सीलेटर वगैरह दब भी जाता है तो फिर आपकी कार ज़्यादा कहीं इधर उधर जाएगी नहीं। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि अपनी कार को हमेशा से ही ग्राउंड में चलाना सीखें। और फिर जैसे जैसे आप बेसिक जजमेंट करना सीख जाएं, जजमेंट करना सीख जाएं, गियर वगैरह आप अपना चेंज करना ईजीली सीख जाएं, तो आप फिर अपनी रोड पर प्रैक्टिकली धीमे धीमे रफ्तार में आप गाड़ी चलाना सीख जाएंगे और आप सीख जाएंगे, जल्दी सीख जाएंगे। कोई आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उतनी जल्दी आप अपनी कार चलाना सीख जाएंगे। उसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं होती है, पर आपको ध्यान काफ़ी रखना पड़ता है, क्योंकि कार चलाना अपने लिए भी और दूसरों का ध्यान में रख के हमेशा कार चलाना चाहिए। कि आपको कई सारी चीज़ें शुरुआत में ध्यान रखनी पड़ती है, और शुरुआत में हमेशा ही ध्यान रखनी पड़ती है। इन the beginning phase, जब आप शुरुआत में आप कार ड्राइव करते हैं तो आप सभी चीज़ों का एक साथ ध्यान नहीं रख सकते हैं, क्योंकि मेरे साथ भी हुआ था और सभी के साथ ऐसा होता है, क्योंकि आपको तीन चार जगहों का ध्यान देना पड़ता है। पहला आपको गियर का ध्यान देना पड़ता है, फिर स्टीयरिंग का ध्यान देना पड़ता है, और नीचे आपको अपने यहाँ पर पेडल्स का भी ध्यान आपको देना पड़ता है। तो आप सभी चीज़ों का ध्यान एक साथ देना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है सबसे शुरुआत फेज़ में। फिर आपको जैसे जैसे आदत हो जाती है आपको काफ़ी ईजी हो जाता है। अब बात करें अगर इन शीशों की, तो इनका भी यूज़ बहुत ज़्यादा है, इनका यूज़ आपको करना चाहिए। कई लोग नहीं करते हैं और जो नहीं करते हैं वो बेवकूफ़ होते हैं, क्योंकि आपको इस वाले शीशे से आपको पता चल जाएगा कि आपके लेफ्ट में कौन है, और इस वाले से आपको पता चल जाएगा आपके राइट में कौन है। और ये वाला शीशा होता है, it's called I R V M, inner view mirror. Okay, ये आपका I R V M हो गया, ये आपका Outside rear view mirror O R V Ms हो गए। ओके, तो इनका यूज़ आप इस वीडियो के लास्ट में मैंने एक क्लिप लगाई है, आप उसको देख सकते हैं, क्योंकि my friend was learning driving, car driving, so आप वो देख सकते हैं एंड उससे थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस वगैरह ले सकते हैं। सो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Okay, clutch first gear, put in first, put ऐसे करके, हाँ आगे ऐसे आराम से ब्रेक।
आ गई।
हाँ तुम दबाए नहीं आते, हैंड ब्रेक लगाओ आकाश, ये हैंड ब्रेक नीचे करो, हाँ ऊपर पहले ऊपर को लो, हल्का सा, हल्का ऊपर को लो, क्लच दबा नहीं, हाँ अब हल बिल्कुल क्लच छोड़ो धीमे धीमे, एकदम धीमे धीमे, ब्रेक छोड़ो, ब्रेक छोड़ दो, अब धीमे धीमे क्लच छोड़ो, छोड़ो धीमे, आराम आराम से, आराम से छोड़ दे क्लच, हाँ छोड़ दो।
ब्रेक क्लच दो ही दबाए। क्लच पूरा छोड़ सका ना।
देखो चल रही। सो देखो पहली बार ये बंदा गाड़ी चला रहा है। अब स्टीयरिंग मोड़ो हल्की सी, अंदाज लगा के अपनी सही है, हल्का सा फिर दबाओ, हल्का सा एक लीटर, हल्का सा दबाओ, बस छोड़ दो, छोड़ दो। अब क्लच दबा के सेकंड गियर में डालो, स्टीयरिंग करो अपनी तरफ, रोड पे करो, रोड पे, हाँ अब सेकंड में डालो इसी तरफ, हाँ अब क्लच छोड़ दो, हाँ स्टीयरिंग को थोड़ा अपने हिसाब से समझ लो, मोड़ो हल्का सा, रोड पे, रोड पे एक्सीलेटर नहीं दबाओ, रोड पे करो, रोड पे, रोड पे, रोड पे ऐसे ही समझ लो, स्टीयरिंग थोड़ी मोड़ माड़ के अपने हिसाब से,
हम्म या या
हल्का सा राइट में, यस, एक्सीलेटर, एक्सीलेटर नहीं है आकाश, एक्सीलेटर नहीं, राइट में करो, राइट में, स्टीयरिंग राइट, हाँ गाड़ी आ रही। सो ऐसे कुछ you can see we can drive. This is a very good beginner. He didn't stop the car at once. Okay, now stop the car. दबा के आकाश, आकाश कह रही होती है मैं तो ऐसे। हम्म चलो चल रही।
yeah. Now apply the clutch and uh,
hmm hmm steering भी ध्यान रखो ना भाई। चलो हल्का हल्का एक्सीलेटर दो। So you can see he is driving first time and he is learning very good. O R V Ms में देखो, दिख रहा है कोई आ रहा है पीछे इस वाले में और ये वाला।
yeah yeah yeah
steering भी ध्यान दो, स्टीयरिंग का ध्यान देना पड़ता है।
but what we think, I think so कि हमको रोकना चाहिए।
चलो चलो चलो, ओके लगा लो। You can see he did complete his driving lesson. How was it?
Yeah, I am. Uh, it's a good <laughs> experience for me.
He is driving first time. So always make sure you have a person who knows how to drive.
Now I have to consider my mistakes.
So now I am
What mistake I
खाली ब्रेक में एक दिन में नहीं सीख सकते, there is a very long procedure which we have to follow. Steering भी देखना पड़ता है और साथ ही साथ अपना गियर सिस्टम भी देखना पड़ता है, और एक बार आदत पड़ जाती है तो you can easily manage this all things. Steering का काफ़ी मतलब मोमेंट होता है।
Face blur कर दिया है ना।
Yes, okay, so thank you so much for watching this video. We will meet in next video. If you have any queries, you can drop the comment in the comment section. I will definitely try to reply you. Okay, thank you so much.